जय श्री राम मित्रों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि साल 2024 में करवा चौथ कब है, चांद को देखते समय छलनी पर दिया क्यों रखा जाता है, क्या है इसका धार्मिक महत्व और साथ ही जानेंगे धार्मिक दृष्टिकोण से दिए का क्या है महत्व और क्या है इसके पीछे की कहानी। करवा चौथ सुहागिन महिलाओं के लिए सबसे महत्वपूर्ण व्रतों में से एक है। यह व्रत हर साल कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को रखा जाता है। इस साल करवा चौथ का व्रत 20 अक्टूबर रविवार को होगा। इस दिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और सुख समृद्धि के लिए निर्जल व्रत रखती है। जब रात में चांद दिखाई देता है तब वे छलनी से चांद के दर्शन करती है और फिर व्रत खोलती है। व्रत के दौरान छलनी पर दिया रखने की परंपरा भी निभाई जाती है, लेकिन ऐसा क्यों किया जाता है, आइए जानते हैं इसके पीछे की कहानी। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान गणेश ने चंद्रदेव को एक श्राप दिया था, जिसके कारण उन्होंने कलंकित कर दिया गया था। इस कारण करवा चौथ के दिन महिलाएं चांद के सीधे दर्शन नहीं करती, बल्कि छलनी के माध्यम से देखती है। अब सवाल उठता है कि छलनी पर दिया क्यों रखा जाता है। कहा जाता है कि दिया अंधकार को दूर करता है और प्रकाश फैलाता है। यह दिया नकारात्मक ऊर्जा को हटाकर सकारात्मकता लाने का प्रतीक है। साथ ही यह चंद्रमा के कलंक को समाप्त करने में मदद करता है। इसलिए छलनी में दिया रखने की परंपरा है। यह भी मान्यता है कि छलनी पर दिया रखने से पति का भाग्य उदय होता है और उसके जीवन में खुशहाली बनी रहती है। चंद्रमा को छलनी से देखने पर सुहागिन महिलाओं को कलंक नहीं लगता और यदि उनके पति के जीवन में कोई कठिनाई या अंधकार हो तो वह भी समाप्त हो जाता है। इसलिए महिलाएं छलनी के साथ दिया रखकर चांद के दर्शन करती है। धर्मशास्त्र के अनुसार यदि पूजा या किसी धार्मिक अनुष्ठान में कोई गलती हो जाए तो दिया जलाने से उस गलती को ठीक किया जा सकता है। दिया जलाने से पूजा में की गई छोटी मोटी चूक का दोष भी नहीं लगता। इसलिए करवा चौथ की पूजा में दिया जलाने का विशेष महत्व है। यह दिया न केवल पूजा को सफल बनाता है बल्कि घर में सुख, शांति और समृद्धि भी लाता है। साथ ही करवा चौथ के दिन छलनी और दिए के इस महत्व को समझते हुए पूजा करें ताकि आपका व्रत सफल हो और आप और आपके पति के जीवन में खुशियां बनी रहे। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा? अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।